नमस्कार, capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। rahul gandhi अपने विदेश दौरे पर हैं, कब भारत लौटेंगे इसकी कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। हर बार की तरह इस बार भी rahul gandhi का दौरा बढ़ा दिया गया है। कल norway में सांसदों से मुलाकात की, norway के oslo यूनिवर्सिटी में लेक्चर दिया, फिर अब आगे क्या करेंगे इसकी कोई ऑफिशियल इंफॉर्मेशन नहीं है। पर इसी बीच rahul gandhi और कांग्रेस पार्टी हिंदू विरोधी एजेंडे पर एक्सपोज हो चुकी है। rahul gandhi विदेश की धरती में जाकर भारत की छवि को खराब करने में लगे हैं, तो देश के अंदर उनके नेता सनातन धर्म को अपमानित करने में लगे हैं। लेकिन rahul gandhi के मुंह में दही जम गई है, वो इस मामले को लेकर एक शब्द भी नहीं बोल रहे हैं। तो आखिर कहाँ है rahul gandhi, विदेश में क्या कर रहे हैं और क्यों सनातन के अपमान पर चुप्पी साध रखी है, आज इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
norway तक की तो कार्यक्रम की पूरी जानकारी थी, अब आगे कहाँ जाएंगे rahul gandhi, क्या करेंगे, उसकी कोई जानकारी क्यों नहीं सामने आ रही है?
क्योंकि वो ऑफिशियल विजिट जो है इन लोगों के अकॉर्डिंग कि जहां जहां प्रोग्राम होना है, जो प्रोग्राम की लिस्ट सामने आई है वो तो बता देंगे। उसके बाद rahul gandhi को जो चार पांच दिन का समय चाहिए, हर दौरे में समय चाहिए होता है, जो पूरी क्रोनोलॉजी है rahul gandhi की, हर तीन महीने के बाद विदेश दौरे पर जाओ और उसके बाद उस विदेश दौरे का बहाना बनाओ ऐसा कि हम जा रहे हैं कोई ऐसे काम से जिसमें पार्टी को फायदा हो, देश को फायदा हो, और एक ऐसे कन्वर्सेशन के लिए जा रहे हैं कि हम देश के विपक्षी पार्टी का नेतृत्व कर रहे हैं। अब इससे दो फायदा होता है। एक फायदा तो हुआ कि कांग्रेस के पैसे से, फंड से ये विदेश दौरा करेंगे, क्योंकि उसके लिए पर्सनल फंड की जरूरत नहीं है। ये कांग्रेस बता रही है कि हमारे नेता जा रहे हैं विदेश में, पेरिस यूनिवर्सिटी में प्रोग्राम है, norway के सांसद सांसदों से मिलना है, फिर उसके बाद बेल्जियम में यूरोपियन पार्लियामेंट के सांसदों से मिलना है। तो ये तो ऑफिशियल विजिट है कांग्रेस की।
लेकिन कांग्रेस पार्टी तो ये रोना रो-, रोती है कि कांग्रेस पार्टी के पास फंड नहीं है, सरकार उनका पूरा बैंक खाते का डिटेल्स निकाल ले, मोदी सरकार के फंड को लेकर आलोचना करती है। तो ऐसे में सवाल ये खड़े होते हैं कि क्या कांग्रेस पार्टी के पास इतना फंड है या कांग्रेस पार्टी को कोई और फंड कर रहा है?
देखिए, कांग्रेस पार्टी को फंड तो बाहर से मिलता ही है और वो एक दूसरा फंड है जिसका इस्तेमाल ये लोग एंटी इंडिया एक्टिविटी के लिए करते हैं। लेकिन सवाल ये है कि कांग्रेस के पास अगर कुछ भी नहीं होगा फिर भी गांधी नेहरू परिवार के लिए सब कुछ होगा। ये पिछले दिनों की बात है, ये दो साल पहले से सोनिया गांधी ने एक टीम बनाई थी और सोनिया गांधी ने बिहार, पश्चिम बंगाल से लेके उधर नॉर्थ इंडिया के कई स्टेट जो हैं वहां पर एक टीम बनाई थी जो कि डिजिटल डाटा इकट्ठा कर रहा था। और वो आंकड़े क्या थे? वो आंकड़े थे कि कांग्रेस के पास कितनी जमीन अलग-अलग स्टेट में है। ये डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से लेकर स्टेट के कैपिटल तक के प्रॉपर्टी का आंकड़ा निकाल रहे थे। और सोनिया गांधी जो उस टीम को लीड करने की जिम्मेदारी दी गई थी, और उसके बाद सोनिया गांधी ने कई बैठकें की और कहा कि पूरा डाटा निकाल के बताओ कि पूरे हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा कहां पर है और किन जगहों पर हमारी प्रॉपर्टी को किसी ने कब्जा कर रखा है। ये एक प्लान था जिसमें रिजोल्यूशन पास हुआ और उसमें कहा गया कि कांग्रेस के अध्यक्ष के अलावा किसी की अथॉरिटी नहीं होगी कि वो उस प्रॉपर्टी को बेच सके। अब कांग्रेस के अध्यक्ष उस समय तो अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी थी, अब खड़गे भी हैं तो वो उन्हीं के आदमी हैं। तो ये पूरी जमीनों की प्रॉपर्टी की लिस्ट थी जिसमें एक रिपोर्ट भी सामने आई थी कि अभी हिंदुस्तान का सबसे बड़ा जमींदार जिसके पास जमीन है, जो जमींदार कहा जाता है, सबसे बड़ा जमींदार अगर कोई है तो वो है कांग्रेस पार्टी। कांग्रेस के पास इतनी जमीन है, हर स्टेट में ब्लॉक लेवल तक इन लोगों ने जमीनों पर कब्जा कर रखा है, पार्टी कार्यालय के लिए, कुछ नए-नए संगठनों के लिए, कांग्रेस यूथ कांग्रेस के नाम पर, फिर कांग्रेस सेवा दल के नाम पर, ये सारा जमीन इनके कब्जे में है और कई जगह पर कांग्रेस के नेता उसको अपना घर बनाए हुए हैं। तो ये तो कांग्रेस की दूसरी सच्चाई है। लेकिन जहां फंड की बात है तो कांग्रेस के पास जितने पैसे होंगे उसमें से 50% तो सोनिया गांधी rahul gandhi के लिए होंगे। अगर मिनिमम भी पैसे होंगे तो वो कांग्रेस के सांसद के लिए या चुनाव लड़ने के लिए नहीं होंगे, बल्कि सोनिया rahul gandhi के लिए होंगे। और ये कांग्रेस का फंड है जो rahul gandhi इस विदेश यात्रा में जाते हैं। ऐसे तो rahul gandhi क्या कभी भी अपने अकाउंट के बारे में, जमीन के बारे में, प्रॉपर्टी के बारे में जो चुनाव लड़ने के समय डिक्लेयर करते हैं उसमें बताते हैं हमारे पास 5 करोड़ की प्रॉपर्टी है या हमारे पास इतना लाख रुपया है। अभी तो rahul gandhi कह रहे थे हमारे पास तो एक घर भी नहीं है।
घर भी नहीं है जी।
तो अगर आपके पास इतने पैसे नहीं हैं तो ये यूरोपियन विजिट में सबको पता होता है कि कितना पैसा खर्च होता है, तो ये तो कांग्रेस के फंड से ही जा रहे हैं। तो इसलिए एक बनाया जाता है आभा मंडल। उसके बाद जब ऑफिशियल जो टूर होता है खत्म होता है, उसके बाद ये शुरू करते हैं अपने अय्यासी वाला टूर, जिसके लिए किसी को जानकारी नहीं होगी। चाहे अमेरिका का टूर देख लीजिए, यूरोप का टूर देख लीजिए, या इससे पहले ब्रिटेन का टूर देख लीजिए, ये सारे के सारे टूर में यही इनका तरीका होता है। दूसरी बात यह है कि जो आपने अभी कहा कि सनातन धर्म को लेकर जो चर्चा चल रही है यहाँ, और rahul gandhi चुप हैं, लेकिन rahul gandhi चुप्पी साधे हैं, मीटिंग करने से बाज नहीं आ रहे हैं। जैसे norway में rahul gandhi ने मीटिंग की, बैठकें की, वहां के पूर्व प्रधानमंत्री के साथ भी मिले, वहां के सांसद के साथ मिले, और उसी समय k c venugopal एक ट्वीट करता है। उस ट्वीट में बताया जाता है कि rahul gandhi जो norway गए हैं या यूरोप टूर पे गए हैं तो दो तरह की बातें वहां कर रहे हैं। एक बात यह है कि यह सबसे बड़ी डेमोक्रेसी हिंदुस्तान है और सबसे ज्यादा लोगों वाले डेमोक्रेसी, डेमोक्रेटिक कंट्री के रिप्रेजेंटेटिव बन के गए हैं अपोजिशन लीडर के तौर पर, और वहां पर वो welfare और social justice, ये दो मुद्दे उठा रहे हैं। welfare स्टेट में इनको एक मनरेगा दिखता है, लेकिन डेमोक्रेसी की बात जब करते हैं तो हमेशा एंटी डेमोक्रेटिक ये लोग होते हैं। अभी की स्थिति में अभी तो हमेशा कहते हैं डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र की हत्या हो रही है। G20 के समय भी यही कहा, लोकतंत्र की हत्या हो रही है क्योंकि विपक्षी पार्टी के नेताओं को इनवाइट नहीं किया जा रहा है। अब विपक्ष का मतलब इनके लिए सिर्फ कांग्रेस है, जदयू नहीं है, न टीएमसी है, दूसरे पार्टियां नहीं है। लेकिन वहां पर ये सोशल welfare की बात है और social justice की बात है। social justice जो है, ये एक और बात उसमें कहा गया है कि हमने यूरोप के दूसरे दूसरे देशों से, हर देश में ये एक डील की है, बताया है कि 2024 में जब हम जीत कर आएंगे तो social justice लागू करेंगे, welfare को बढ़ाएंगे। ये एक social justice के नाम पर एंटी हिंदू डील है यूरोप के लोगों से, मतलब यूरोप के सांसदों से, यूरोपियन यूनियन से, यूरोप के अलग-अलग देशों से। और ये जो social justice मतलब सामाजिक न्याय की जो बात करते हैं, अगर इन्होंने बेल्जियम में उन लोगों से मुलाकात की जिन लोगों ने यूरोपियन पार्लियामेंट में एक रेजोल्यूशन लाया था, उसमें क्या कहा था, मणिपुर में क्रिश्चियनों के ऊपर अत्याचार हो रहा है। अब क्रिश्चियनों के ऊपर अत्याचार हो रहा है, ये सामाजिक न्याय नहीं है, ये असामाजिक काम है। अब वही सामाजिक न्याय 2024 में लाने की बात करके आ रहे हैं rahul gandhi. ये जो डील है, सीक्रेट डील है, जिसका आभास देता है ये लोग, ये प्रदर्शित नहीं करता, ये सिर्फ इंडिकेट कर रहे हैं k c venugopal कि वहां पर social justice की बात करके आए हैं। अभी इस देश में अल्पसंख्यकों को न्याय नहीं मिल रहा, ये कहने का मतलब उन लोगों का है जो बताया गया है पूरे यूरोप के देशों में कि देखो कैसे वहां पर हिंदू जो हैं उग्र होते जा रहे हैं।
जी।
इसलिए अब देश में जितने भी एंटी हिंदू स्टेटमेंट आ रहे हैं, वो कांग्रेस उसको आधार यूरोप में बनाने के लिए rahul gandhi को भेजता है कि तुम जाकर बात करो कि देखो किस तरीके से वहां के जो सेकुलर लोग हैं वो इन लोगों से परेशान हैं, क्योंकि हिंदुत्व वहां बढ़ रहा है, सनातन का वर्चस्व पैदा हो रहा है, ये लोग अब जाग रहे हैं। अब इसलिए इनको सुलाने के लिए जरूरी है कांग्रेस की सरकार, ताकि फिर से वही डॉर्मेंट सिचुएशन में ले आए, शीत काल में ले जाएं और लोगों को सुला दें एक तरह से, जिस तरीके से पिछले सत्तर सालों से सोए हुए थे।
लेकिन लोगों को सुलाने के लिए सनातन की जो परिभाषा है उसको बदलने की कोशिश क्यों कर रहे हैं rahul gandhi?
कोशिश बदलने की नहीं, कोशिश खत्म करने की। मतलब सनातन की परिभाषा बदलेंगे तो इसका मतलब है कि हिंदुओं को क्या करेंगे, वो सद्भावनापूर्ण स्थिति की बात बताएंगे। ये कहा जाएगा कि हिंदू मतलब संयम का प्रतीक, हिंदू तो कभी गुस्से में हो ही नहीं सकता, हिंदू तो सारे विचारधाराओं को अपने पास रखता है। जितने जो एंटी हिंदू ब्रिगेड है इनका, उन सब का यही तर्क होता है कि हिंदू सनातन परंपरा हर विचारधाराओं को संघर्ष के साथ अपने में एक्सेप्ट करता है, कभी उग्र नहीं होता, कभी किसी का विरोध नहीं करता, सबको सामंजस्य के साथ रखता है। मतलब आप इतने संयमशील रहो जैसे पहले से थे कि आपके ऊपर हमला करे, आपको बर्बाद करने की कोशिश करे, लव जिहाद के नाम पर धर्म परिवर्तन करवाए, हिंदुओं को टारगेट करे, फिर भी आप संयम से रहो, आपके अंदर संयम होना चाहिए। ये परिभाषा की बात है कि उस स्थिति में ले जाओ ताकि ये लोग फिर से वही चीर निद्रा में सो जाए कुंभकर्ण की तरह, और हिंदुओं की बात आने पर भी कोई प्रतिक्रिया ना आए।
तभी बीजेपी को नकली हिंदू बता रहे हैं।
यही बिल्कुल यही बात है जिसके लिए सीक्रेट डील कर रहा है यूरोप में कि अब हिंदुओं को सुला दो। क्रिश्चियन मिशनरी जो इतने सालों से पूरे नॉर्थ ईस्ट को बना दिया, गोवा बना दिया, पंजाब जैसे राज्य में हंगामा चल रहा है कि क्रिश्चियन मिशनरी का प्रभाव बढ़ रहा है, कन्वर्जन हो रहा है, सिख भी अब सोचने लगे हैं कि यहाँ पर क्रिश्चियनिटी का प्रभाव बढ़ रहा है। अब यूरोप में इस्लाम तो है नहीं, ज़्यादातर तो क्रिश्चियन कंट्री है। अब Rahul Gandhi, Sonia Gandhi, Christian mentality, Italy के सोनिया गांधी, तो ऐसे में इन लोगों की डील जो है हिंदुत्व के खिलाफ क्रिश्चियनिटी को बढ़ाने का, ये साउथ इंडिया से शुरू हुआ। स्टालिन की बात होती है, ये तो कहा जाता है स्टालिन क्या है, छद्म क्रिश्चियन है। वो बताता नहीं है, बताता है हम एथिस्ट हैं, नास्तिक हैं, लेकिन है वो क्रिश्चियन। ये दक्षिण भारत के कई राज्यों में बड़े-बड़े नेता अपने आप को छुपा के रखते हैं, वो क्रिश्चियन है। यहां तक कि मल्लिकार्जुन खड़गे के बारे में भी कहा जाता है ये क्रिप्टो क्रिश्चियन है। तो इसलिए ये दलित की राजनीति करने वाले भी क्रिश्चियनिटी मेंटेलिटी के हैं, हो सकता है इसीलिए सोनिया गांधी ने खड़गे को चुना हो।
लेकिन ये जो डील है इसी बात को लेकर है, एक बार पूरे जोर शोर से पूरे यूरोप में, अमेरिका में जो वो लॉबी है क्रिश्चियन लॉबी, वो समर्थन करे, पैसा दे, परसेप्शन तैयार करे, हिंदुस्तान में फिर से कांग्रेस की एक बार सरकार बनाओ और हम हिंदुओं को वही शीतकाल में ले जाएंगे जहां ये लोग सो जाएंगे और तुम लोग आगे बढ़ जाना।
लेकिन ये एजेंडा तो सक्सेस होता नजर नहीं आ रहा है।
देखिए, एजेंडा सक्सेस तब होगा जब मोदी जी इन लोगों को सक्सेस होने देंगे।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो हर बार की तरह इस बार भी राहुल गांधी विदेश में जाकर आराम फरमा रहे हैं। देश विरोधी साजिश पर कुछ दिन काम, फिर करते हैं आराम। सनातन के अपमान को लेकर राहुल गांधी की तरफ से कोई बयान अभी तक नहीं आया है। इससे साफ होता है कि कांग्रेस पार्टी का एजेंडा है कि हिंदुओं को अपमानित करो और चुनाव जीतने के लिए उन लोगों का उपयोग करो जो हिंदू विरोधी है। पर राहुल गांधी हिंदू विरोधी होने के साथ साथ अब तो देश विरोधी भी हो गए हैं। इस पे आप अपनी राय कमेंट करके लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।